आप सभी ने तो बर्फ़ी बहुत बार खाई होगी, कभी किसी अवसर पर तो कभी ऐसे ही। बर्फ़ी कई तरीके से बनाई जाती है, जैसे खोया की बर्फ़ी, बेसन की बर्फ़ी, काजू की बर्फ़ी। लेकिन आज मैं लेके आई हूँ मिल्क पाउडर की बर्फ़ी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही कम लागत में बन के रेडी हो जाता है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फिर बनाते हैं। आज हम बहुत इजी तरीके से घर पर मिठाई बनाएंगे और इजी के साथ साथ बहुत ही कम सामग्री में बनाएंगे। तो चलिए देखते हैं कि हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। उसके लिए दो चम्मच घी, आधा कटोरी चीनी और उससे थोड़ा सा ज़्यादा दूध, दूध अपने क्वांटिटी के अनुसार लगेगा, और एक कप पाउडर दूध। सबसे पहले मिल्क पाउडर को एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इस मिल्क पाउडर में चीनी डालेंगे। आप चीनी पीस के भी डाल सकते हैं। यदि साबुत चीनी डालेंगे तो थोड़ा दानेदार बनेगा और पीसा चीनी से पूरा स्मूथ बनता है। दोनों तरीके से बना सकते हैं। अब इसमें दूध डालेंगे। दूध नॉर्मल टेम्परेचर का लेना है, ठंडा भी नहीं गर्म भी नहीं। अब इन सारी चीज़ों को विस्क से मिक्स कर लेंगे। इसका टेस्ट बिल्कुल मावा या खोआ बर्फ़ी की तरह आता है और ये 10 मिनट में बन के तैयार भी हो जाता है। जब कभी भी आपके घर में गेस्ट आएंगे तो आप इसे झटपट बना के 10 मिनट में सर्व कर सकते हैं। अब देखिए, इस तरह से हमें पूरा मिक्स करना है कि बिल्कुल भी लम्स ना रहे इसमें। अब एक नॉनस्टिक कढ़ाई लेंगे और इस कढ़ाई में इस घोल को ट्रांसफ़र कर देंगे। उसके बाद ही हम गैस के ऊपर चढ़ाएंगे। ये मिठाई बनाने में ना चाशनी बनाने की झंझट होती है और ना बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। बहुत ही सिंपल तरीके से मिठाई बन के रेडी हो जाता है। अब इसमें डालेंगे घी। घी डालने से इसमें बहुत ही चिकनापन रहता है। घी के कारण बहुत ही अच्छा मिठाई का टेक्सचर आता है, चिपकता नहीं है बिल्कुल भी। अब इसे मिक्स कर देंगे। अब हम इसे गैस पे चढ़ा लेंगे। अब इस मिक्सचर को मीडियम फ्लेम में पकाना है। जैसे जैसे ये पकता जाएगा वैसे वैसे ये गाढ़ा होता जाएगा और गाढ़ा होने के साथ साथ इसमें गांठें भी पड़ने लगेगी। तो गांठें पड़ेगी तो आप स्पैचुला से तोड़ते जाएं गांठे को और इस तरह से चलाते जाएं। अब इस मिक्सचर को चलाते रहना है और पकाते रहना है। जैसे जैसे आप चलाते रहेंगे वैसे वैसे ही गाढ़ा होता जाएगा। आप घी की जगह बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। इससे बटर पैन में चिपकता नहीं और बर्फ़ी का टेस्ट भी अच्छा आता है। आप देखेंगे कि यह मिक्स धीरे धीरे पैन छोड़ने लगा तो आप इसे लगातार चलाते रहें ताकि यह जमने की कंसिस्टेंसी में आ जाए। अभी ये बहुत गाढ़ा लग रहा है, अभी ये जमने की कंसिस्टेंसी में नहीं है, तो हम थोड़ा देर और इसे पकाएंगे। अब ये मिक्स रेडी हो गया, कढ़ाई छोड़ने लगा है धीरे धीरे। देखिए अब घी भी छोड़ रहा है, तो हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। आप चाहें तो इस मिठाई में इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब इस मिक्स को हमें बर्फ़ी जैसा जमाना है। उसके लिए हम एक प्लेट लेंगे, कोई भी स्टील की प्लेट ले सकते हैं। उसमें थोड़ा सा घी लगा देंगे। घी लगा देने से ये मिठाई बहुत ही आसानी से निकल जाता है। इस प्रोसेस को आपको गरम-गरम में ही करना है, ठंडा नहीं होने देना है। बस एक स्पैचुला लेंगे और इस तरह से फैला देंगे। आप चाहें तो कटोरी से भी चिकना कर सकते हैं। बस अब गरम-गरम में ही थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डालेंगे। अपने पसंद की कोई सा भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं, जो आपको पसंद है वो डाल लें।
अभी रेडी हो गया। अब ठंडा होने के लिए इसे आधे घंटे के लिए छोड़ देते हैं इसी तरह। अभी आधा घंटा हो गया, बर्फ़ी पूरी अच्छी तरह से सेट हो गया। अब इसे हम कट कर लेंगे। आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी से ये बर्फ़ी कट रहा है। इसका टेस्ट भी बहुत ही गजब का लगता है और एनी टाइम घर में सब चीज़ रहता ही है, घर के सामानों से आसानी से बन के रेडी भी हो जाता है। इसका टेक्सचर बिल्कुल बाज़ार जैसा है, बिल्कुल बाज़ार जैसा क्यों, बाज़ार से कई गुना ज़्यादा अच्छा है। इतना ज़्यादा टेस्टी है कि ये आसानी से मुंह में घुल जाता है। मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ कितनी आसानी से ये टूट रहा है। फ्रेंड्स, अगर ये आज की वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।